Hello everyone and welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी एक blanket cleaning का छोटा सा वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को पसंद आएगा और आप लोग के लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। तो जैसे कि अभी विंटर चला गया है, तो अभी जो कि है ये blanket को क्लीन करके उसको अपनी जगह में रखने के बारी है। तो हम लोग क्या करते हैं, एक blanket को मशीन में क्लीन करते हैं, नहीं तो फिर ड्राई क्लीनर में या तो फिर हाथ से क्लीन करते हैं। अगर इसको मैं मशीन में क्लीन करूँगी ना तो इसका जो सॉफ्टनेस है ना ये चला जाएगा, और अगर हाथ से क्लीन करूँगी तो बहुत ज़्यादा मेहनत पड़ जाएगा, सूखने में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अगर ड्राई क्लीनर में दूँगी तो बहुत ज़्यादा खर्चा भी पड़ जाएगा। तो ये सब झंझट से एकदम निजात दूँगी मैं आज आप लोगों को, यानी कि ये सब झंझट आप लोग को करना ही नहीं पड़ेगा। बिना मेहनत के, बिना खर्चे के कैसे हम इस blanket को एकदम फटाफट से क्लीन कर लेंगे, वही वाला वीडियो आज आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स देखिए, मैं blanket को बिस्तर में इस तरीके से बिछा के फैला लिया है। इससे कि आसानी हो जाएगा क्लीनिंग करते टाइम मेरे लिए, बस इसलिए आप चाहे तो इसको ज़मीन में भी इस तरीके से बिछा के फैला सकते हैं और फैला के क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए blanket कितना मैला है और वीडियो के लास्ट में मैं आप लोग को दिखाऊंगी कि ये blanket कितने अच्छे से क्लीन हो चुका है। बिना स्किप किए हुए वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि इस वीडियो के दौरान मैं आप लोगों के साथ बहुत सारा टिप्स शेयर करूंगी, जिससे कि इस क्लीनिंग में आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। और उम्मीद भी करती हूँ कि आप लोगों को वीडियो बहुत ही पसंद भी आएगा। तो देखिए यहाँ पे मैं बेकिंग सोडा ले लिया है और बेकिंग सोडा का मेज़रमेंट मैं नहीं बता सकती क्योंकि ये डबल blanket है, तो उसी हिसाब से मैंने ले लिया है। अब बेकिंग सोडा को इस तरीके से पूरा blanket में हम छिड़क छिड़क देंगे, जैसे मैं कर रही हूँ इस तरीके से, कहीं भी बाकी ना रहे। ठीक है, इस तरीके से हम छिड़क देंगे। और फ्रेंड्स बेकिंग सोडा हम लोग किचन में ज़्यादातर खाना बनाने में ही यूज़ करते हैं, है ना। लेकिन बेकिंग सोडा सिर्फ खाना बनाने में ही यूज़ नहीं होता है, बेकिंग सोडा क्लीनिंग में भी बहुत ही हेल्पफुल है। और बेकिंग सोडा एंटीबैक्टीरियल भी है, तो कीड़ा फिर चूहा ये सब नहीं लगता है। और जैसे कि हम लोग इस blanket को क्लीन करने के बाद एक साल के लिए दीवान में रखने वाले हैं, तो इसलिए इन सब चीज़ों से भी महफूज रखेगा। और यहाँ पे देखिए मैंने एक ब्रश ले लिया है, तो blanket में जो बेकिंग सोडा को मैंने छिड़क दिया है ना, तो उसको स्प्रेड करना ज़रूरी है। तो इस ब्रश की मदद से स्प्रेड कर रही हूँ ताकि blanket के चारों तरफ ये बेकिंग सोडा स्प्रेड हो जाए। और फिर इसके बाद इसको 20 मिनट के लिए हम रखेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए 20 मिनट बाद हम एक प्लास्टिक का झाड़ू ले लिए हैं और झाड़ू की मदद से देखिए इस तरीके से blanket को क्लीन करना है, जैसे कि मैं आप लोगों को वीडियो में दिखा रही हूँ। और बहुत डस्ट मतलब निकला था वो कैमरा में फोकस नहीं हुआ, इसलिए मैं आप लोग को नहीं दिखा पाई। बट देखिए आप लोग देख सकते हैं कि blanket देखिए कितना क्लीन भी हो रहा है ना, आप लोग को पता चल रहा है ना इसका अंतर पहले का और अभी का। लेकिन सिर्फ इसी से ही हम blanket नहीं क्लीन करेंगे क्योंकि आगे का जो प्रोसेस है वो भी मैं आप लोग को दिखाऊंगी। तो इस तरीके से लगभग मेरा फिफ्टी परसेंट तक blanket क्लीन हो जाएगा, बट आगे का जो प्रोसेस है वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से जैसे मैं दिखा रही हूँ पूरा blanket, और मैं दोनों साइड blanket के दोनों साइड में मैं बेकिंग सोडा लगा दी थी और दोनों साइड को मैं क्लीन कर ली हूँ। और इसके बाद जो करेंगे देखिए एक बाउल में मैंने गुनगुना पानी ले लिया है। पानी ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और ठंडा भी नहीं होना चाहिए, पानी को हम टच कर पाए ऐसे। तो देखिए मैं टच कर पा रही हूँ। ठंडा पानी तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए, बार बार बोल रही हूँ। और इसके बाद जो इंग्रेडिएंट मिलाएंगे तो यहाँ पे देखिए मैंने विनेगर ले लिया है, इसको सिरका भी बोलते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन चम्मच विनेगर ऐड कर दिया है। फिर उसके बाद हम लेंगे इजी, तो यहाँ पे एक चम्मच इजी लेंगे, इससे ही हो जाएगा। और blanket जैसे कि बहुत सॉफ्ट होता है तो इसीलिए यहाँ पे मैं इजी का यूज़ ले रही हूँ। आपके पास अगर इजी अवेलेबल ना हो तो आप शैम्पू भी ले सकते हैं, इजी के जगह शैम्पू भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी सेम होगा। तो मैं ज़्यादातर यूज़ करती हूँ इजी, तो इसीलिए मैंने इजी ले लिया, मेरे पास अवेलेबल भी था तो इसीलिए मैंने इजी लिया है। इसके बाद मैंने लाई लाइजॉल ले लिया है और एक ढक्कन लाइजॉल मैंने दे दिया है। लाइजॉल से एक अच्छा स्मेल आएगा और ये भी एंटीबैक्टीरियल है तो इसलिए लाइजॉल का भी यूज़ मैंने कर लिया है। ठीक है, अब अच्छे से मिला दी हूँ इजी विनीगर और लाइजॉल। फिर उसके बाद देखिए मैंने एक क्लीन टॉवेल ले लिया है। आप चाहें तो एक कॉटन का कपड़ा फिर कॉटन का दुपट्टा भी ले सकते हैं, लेकिन वो क्लीन होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने टॉवेल का यूज़ किया है और ये टॉवेल मेरा क्लीन है। तो जो पानी मैंने बना के रखा था उस पानी में इसको डुबो के फिर अच्छे से निचोड़ना पड़ेगा, जितना हो सके इसको निचोड़ लेंगे, एकदम से ड्राई टाइप का कर देंगे निचोड़ के, और ये फोल्ड ही रहेगा जैसे फोल्ड था ऐसा ही। अब बारी है blanket को क्लीन करना। तो blanket को क्लीन करने के लिए एक कॉर्नर से मैंने स्टार्ट किया है ताकि क्लीनिंग में आसानी रहे। तो एक कॉर्नर से क्लीन करेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, इसलिए मैंने एक कॉर्नर से ही क्लीन करने स्टार्ट कर दिया है। आप लोग तो देख ही रहे हैं कि मैं किस तरीके से blanket को क्लीन कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ना blanket को हम उल्टा साइड से क्लीन करेंगे। उल्टा साइड मीन्स देखिए ये दिखा रही हूँ, जो blanket का धागा नहीं रहता है, क्या बोलते हैं उसको, जो रुआ रुआ टाइप का रहता है, उसका उल्टा साइड से हम blanket को क्लीन करेंगे। ठीक है, तो जिस जिस साइड से रुआ रुआ है उसका उल्टा साइड से क्लीन करेंगे तो बहुत अच्छे से क्लीन होगा, नहीं तो फिर नहीं हो पाएगा। आ, मतलब जो डस्ट वगैरह जितना भी मैला रहेगा वो क्लीन नहीं हो पाएगा। आ, तो ये टिप्स आप लोग ज़रूर याद रखिएगा, नहीं तो फिर blanket अच्छे से क्लीन नहीं होगा, फिर आप लोग का कमेंट आएगा क्लीन नहीं हुआ। आप लोग ध्यान से देखेंगे ना तो फिर आप लोग को पता चलेगा कि मैं blanket का उल्टा साइड से ही blanket को क्लीन कर रही हूँ। और वीडियो को मैं स्पीड नहीं की हूँ ताकि आप लोगों को पता चले, अच्छे से पता चले कि मैं किस साइड से बोल रही हूँ, कैसे बोल रही हूँ। होप कि मैं आप लोग को समझा पाई कि किस तरीके से blanket को क्लीन करना है। और ऐसे ही बीच बीच में टॉवल को क्लीन करना भी ज़रूरी है, क्योंकि फिर गंदगी भी रहेगा, गंदगी में फिर क्लीन करेंगे तो फिर साफ़ नहीं होगा। तो देखिए उस टॉवल को जो फोल्ड की थी ना वो फोल्ड ही रहेगा और इस तरीके से अच्छे से निचोड़ के ड्राई कर लेंगे। और इस तरीके से हम फिर से क्लीन करेंगे। और बीच बीच में ना मैं भी धोखा खा रही थी, क्योंकि मुझे भी समझ में नहीं आ रहा था कि ये blanket का ये सीधा है कि उल्टा साइड है, आ, मतलब blanket का जो धागा है वो सीधा साइड में है कि उल्टा साइड से मैं साफ़ कर रही हूँ। क्योंकि सीधा साइड से अगर साफ़ करेंगे तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है, तो उल्टा साइड से ही साफ़ करेंगे तो ही ये blanket क्लीन होगा। और यहाँ पे मैं आप लोग को दिखा रही हूँ कि देखिए टॉवल थोड़ा सा गंदा हो गया है, तो इसको फिर से मैं पानी में डिप करके इसको क्लीन कर लूँगी। और देखिए blanket का एक साइड तो क्लीन हो चुका है, अब हम blanket को पलट दिए हैं ताकि blanket का दूसरे साइड को भी हम क्लीन कर लें। तो blanket को अच्छे से बिछा दिया है। फिर देखिए दूसरे साइड को भी ऐसे ही जैसे कॉर्नर से हम क्लीन किए थे ऐसे ही करेंगे, मतलब एक कॉर्नर से ही क्लीन करेंगे, जैसे बताए थे वैसे ही सेम प्रोसेस। तो बहुत लोगों को मैंने देखा है कि blanket का एक ही साइड मतलब क्लीन करते हैं, दूसरे साइड क्लीन नहीं करते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से दोनों साइड को ही क्लीन करना चाहिए, क्योंकि हम लोग जब यूज़ करते हैं दोनों साइड को ही यूज़ करते हैं, दोनों साइड ही मैला होता है, तो बस इसलिए। सो गाइज़ यहाँ पे देख लीजिए, आप लोग को मैं दिखा रही हूँ कि blanket एकदम से देखिए चकाचक एकदम क्लीन हो चुका है। जब मैं blanket को क्लीन कर रही थी तभी आप लोग को पता चल चुका था, मतलब तभी आप लोग को नज़र में आ गया था। तो अभी ना blanket थोड़ा थोड़ा मतलब थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सा भीगा हुआ है, इसको हम धूप दिखाएंगे।
सो फ्रेंड्स देखिए पानी का कलर देख के आप लोग समझ ही सकते हैं कि blanket कितना गंदा हो गया था एकदम, और कितने अच्छे से क्लीन भी हो गया है। पानी के कलर के वजह से ही सब कुछ समझ में आ रहा है, है ना। एकदम से पानी एकदम ब्लैक ब्लैक हो गया है। आप लोग भी ऐसे ही क्लीन कीजिएगा, अच्छे से क्लीन हो जाएगा बिना मेहनत बिना झंझट का।
सो फ्रेंड्स, फाइनली मेरा blanket clean हो चुका है और मेहनत तो नहीं बोलूँगी, थोड़ा सा टाइम लगा है, थोड़ा सा टाइम ले करके मैं अच्छे से उसको क्लीन की हूँ। एकदम से बहुत बढ़िया से क्लीन हो चुका है। और अभी ना मैं उसको छत पे दे के आई हूँ धूप देने के लिए, क्योंकि एक साल के लिए मैं उसको रखूँगी ना, पैक करके दीवार में भरने वाली हूँ। तो धूप दे, मैं सोची धूप दिखा देती हूँ तो सही रहेगा, क्योंकि धूप तो अच्छा होता है ना, हम लोग वुलन कपड़ा में कैसे धूप देते हैं ना, तो इसलिए मैं सोची कि blanket को भी थोड़ा सा धूप लगा दूँगी। धूप नहीं देने से भी चलता, आप लोग अगर चाहें तो फ़ैन में भी सुखा सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा गीला नहीं था, एकदम हल्का हल्का सा उसमें जो पानी था ना, हल्का हल्का सा था। तो आप चाहें तो हल्का सा फ़ैन चला देंगे ना तो वो आधा घंटा या एक घंटा में ड्राई हो जाएगा, एकदम से ड्राई हो जाएगा। तो मेरा सोच वही है कि थोड़ा सा धूप दिखा दूँगी तो सही रहेगा बोल के मैं छत पे दे के आई हूँ। एक घंटे के अंदर में फिर उसको उठा के ले आऊँगी और पैक करके फिर दीवान में भर दूँगी, शाम में भरूँगी। तो चलिए, उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा है। अगर हेल्पफुल रहा होगा, अगर पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नहीं हुए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, good bye and thanks for watching, bye friends.